इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन, ये Chapter 17 है। RD Sharma के सॉल्यूशन हम Class 12 के देख रहे हैं। Exercise 17.2, show that f x equals to tan inverse x minus x is decreasing function on R. अभी तक इतने सारे क्वेश्चन हमने किए, आप समझ गए होंगे कि अगर डिफरेंशिएशन यानी कि एफ डैश एक्स अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो ये इंक्रीजिंग है, लेस देन जीरो है तो ये डिक्रीजिंग है। तो आपको डिक्रीजिंग के लिए इसको लेस देन जीरो प्रूव करना है। अब इसका डिफरेंशिएशन कर लेते हैं, एफ डैश एक्स कर लेते हैं, क्या आएगा, टेन इनवर्स एक्स का होता है one by one plus x square, ये तो आपको विदित है। माइनस एक्स का हो जाएगा माइनस, इसका एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम अगर आपको नहीं लेना आता तो इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए और साइन का ध्यान रखिएगा, ये ये माइनस हो जाएगा। और नीचे इन दोनों का मल्टीप्लाई करके लिख दीजिए one plus x square into one, one plus x square. ये सबसे रामबाण निंजा टेक्निक है। इसको हटा दीजिए, आपका आएगा minus x square by one plus x square. अब आइए इस पे रियल नंबर की बात कर रहा हूं मैं। रियल नंबर मतलब होता है कि रियल नंबर लाइन पे जो भी नंबर रिप्रेजेंट हो सकते हैं, तो वो जीरो हो सकता है, माइनस इन्फिनिटी हो सकता है, इन्फिनिटी हो सकता है, इंटीजर हो सकता है, या फिर डेसिमल हो सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है, वो किसी कोई भी आ सकता है। अब पहली बात मैं इस एक्स स्क्वायर की करूंगा। एक्स स्क्वायर आप जानते हैं, एक्स स्क्वायर में अगर मैं नेगेटिव रखूं चाहे पॉजिटिव रखूं, ये स्क्वायर होके हमेशा पॉजिटिव ही बन जाता है। तो ये एक्स स्क्वायर तो आपका पॉजिटिव हो गया, यहाँ कोई शक कोई नहीं। अब एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है तो एक्स स्क्वायर पॉजिटिव में अगर प्लस वन जोड़ दें तो क्या होगा, ये तब भी ये पॉजिटिव रहेगा हमेशा, क्योंकि ये तो पॉजिटिव है ना। कोई भी नेगेटिव डालिए, कोई भी नंबर डालिए, ये हमेशा पॉजिटिव होकर निकलेगा। पॉजिटिव में आप प्लस वन कर रहे हैं तो ये भी पॉजिटिव है। इसका मतलब एक्स स्क्वायर ये positive, one plus x square ये पॉजिटिव, ये पूरा पॉजिटिव हो गया। इसके आगे आप नेगेटिव लगा दो तो ये हमेशा ही नेगेटिव रहेगा। इसका मतलब ये जो एफ डैश एक्स है ये तो पॉजिटिव है, लेकिन ये नेगेटिव ने इसको हमेशा के लिए नेगेटिव कर दिया, तो ये लेस देन जीरो आ गया। तो जब f dash x less than zero आ गया, और मैंने शुरुआत में आपसे यही तकरीर की थी कि लेस देन जीरो पे ये हमेशा डिक्रीजिंग पे जाएगा, इसका मतलब ये फंक्शन जो है वो डिक्रीजिंग होगा। अब लिखना कैसे है ये ज़रूर देख लेते हैं, क्योंकि ये तो लॉजिक है, लिखना आपको है। बहुत ध्यान से यहाँ नज़र दौड़ाएं अगर आप, तो आप देखेंगे कि ये जो पोर्शन है इसको प्रूव करना है पॉजिटिव है, जो आप यहाँ से कर देंगे, और फिर आप बता देंगे कि ये नेगेटिव है, जब नेगेटिव होगा तो हमेशा ये आपका डिक्रीजिंग पे चला जाएगा। नेक्स्ट सवाल बनता है आपका f x equals to minus x by two plus sine x is increasing और decreasing in minus pi by three और पाई बाई थ्री। अब पाई बाई थ्री आपको समझना पड़ेगा ये है क्या। पाई बाई थ्री मतलब होता है, देखिए आप में से नाइन्टी परसेंट लोगों को ही पता होगा ये क्या है, लेकिन मैं सभी को जो लास्ट लकीर में या लाइन में खड़े हैं उनको भी देखना चाहता हूं कि उनको भी सब पता हो, तो इसलिए बेसिक बेसिक चीज़ भी बताना ज़रूरी है। पाई बाई थ्री को अगर आप देखना एंगल में क्या है तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए आप वन एट्टी बाई पाई से। ये रेडियन को डिग्री में चेंज करता है, तो थ्री सिक्स, तो सिक्सटी डिग्री की बात हो रही है। अब सिक्सटी डिग्री का आपको साइन और कॉस अच्छे से पता होना चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे।
अब माइनस पाई बाई थ्री और पाई बाई थ्री देखिएगा आप, इसमें इन्होंने कहा कि ये इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है ये बताना है इस इस दरमियान। पहला काम हम क्या करते हैं, डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं। मैं डिफ्रेंसिएशन करके लिख देता हूँ, माइनस एक्स बाई टू है और ये साइन एक्स है। माइनस एक्स बाई टू का क्या है, माइनस वन बाई टू अगर इससे निकाल लें, ये one minus one by two into x है, तो ये तो आपका कॉन्स्टेंट ही है। डिफ्रेंसिएशन एक्स का वन होता है तो इसको छोड़ दीजिए। साइन एक्स का होता है कॉस एक्स, तो आपकी सारी कहानी इसके इर्द गिर्द घूमेगी कॉस एक्स की। अब आप देखें कॉस एक्स, अब एक्स किसके बीच में दिया हुआ है, ये माइनस पाई बाई थ्री और पाई बाई थ्री, तो x less than pi by three है, यहाँ तो कोई समस्या नहीं है आपको। X greater than minus pi by three, यहाँ भी कोई समस्या नहीं है। तो चलिए ये ये वाला पार्ट उठा लेते हैं, x greater than minus pi by, यही तो है। अब दोनों साइड में कॉस लगा देता हूँ, यहाँ भी कॉस लगा देता हूँ। अब आप जानते हैं ये कॉस एक्स है और कॉस माइनस थीटा जो होता है ये प्लस कॉस थीटा होता है। ये चीज साइन और टेन में उल्टी हो जाती है, sine minus theta minus sine theta, tan minus theta minus tan theta, लेकिन ये कॉस पॉजिटिव हो जाएगा। अब ये है, अब बेसिकली ये minus cos pi by three हो गया। कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या है ये अच्छी तरह जानते हैं, कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू हाफ होती है, तो cos x greater than half हो गया इसमें। तो मैं यहाँ लिख दूँ इसको cos x greater than half, यहाँ से हमने निकाल लिया क्योंकि इन्होंने रेंज ही दे रखा है, यहीं से हमने इसको डिराइव किया है, अपने आप कुछ नहीं बनाया। Cos x greater than half है, क्यों ना इसमें मैं यहाँ पर इसको इधर ले आऊँ, तो cos x minus half greater than zero, ये क्या है, कॉस एक्स माइनस हाफ ही तो है। अगर मैं इसको इधर कर देता हूँ तो माइनस हाफ ही तो हुआ, इसका मतलब एफ डैश एक्स की बात हो रही है। और आपको पहले से विदित है कि एफ डैश एक्स अगर ये ग्रेटर देन जीरो हो, जो कि आप यहाँ देख भी रहे हैं, ये एफ डैश एक्स है, तो इसका मतलब ये फंक्शन इंक्रीजिंग है कहाँ, माइनस पाई बाई थ्री और पाई बाई थ्री। अब आपके आपका सवाल होगा कि भाई ये तो मुझे समझ में नहीं आया या फिर ये सही लॉजिक नहीं लग रहा। तो वैसे लॉजिक यही है जो मैंने आपको बताया, लॉजिक यही है, लेकिन कई लोगों के सवाल उठते हैं, हर आदमी के सवाल का जवाब देना मेरा फर्ज बनता है। ऐड शुगर टू कॉफी पे आइए आप, आप, आप मुझे बताइए कि पाई बाई थ्री कहाँ है और कॉस कहाँ। तो यहाँ पर देखिएगा ये सिक्सटी डिग्री हो गया, ये पाई बाई थ्री है। मैंने कहा था हमेशा जो नेगेटिव जब भी आएगा तो मिरर इमेज बना दीजिए इसकी। अगर मैं यहाँ पर एक शीशा रख दूँ तो मिरर इमेज ये बनेगा, है ना। ये देखिए यहाँ भी कॉस पॉजिटिव, यहाँ भी कॉस पॉजिटिव, इसीलिए हमने कॉस एक्स को ग्रेटर देन हाफ लिखा है, ये पॉजिटिव इसलिए लिखा, यहाँ पर ये पॉजिटिव रहेगा। लेकिन जैसे ही आप दूसरा सवाल देखेंगे, जैसे अगर मैंने माइनस किया तब ये लेस देन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई संभावना हमें नजर नहीं है। इसलिए दो लॉजिक है, जिसको भी आप आपको ईजी लग रहा है उसी लॉजिक से आप इस सवाल का उत्तर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैथमेटिक्स में एक तरीका नहीं होता। अगर आपको किसी टीचर ने एक तरीका समझा दिया है तो वही तरीका है, ये लाजमी नहीं है। एक ही क्वेश्चन के अलग अलग आयाम हो सकते हैं, अलग अलग तरीके उनको सॉल्व करने के हो सकते हैं। तो इसको ज़रूर नोट कर लीजिए क्योंकि ये सब आपको दर्ज करना है। लिख अगर मैं ये एक एक लाइन लिखूंगा तो काफ़ी टाइम लग जाता है। कई लोगों ने मुझसे कहा कि जो लोग एक एक लाइन सॉल्व करते हैं वो उसमें समय बहुत ज़ाया हो जाता है। तो अगर लॉजिक बता दिया जाए, आदमी को केवल रोज़गार दिलवाना है, नौकरी अपने आप, मतलब पढ़ाई करवा दो आप, रोज़गार आपको वो अपने आप ढूंढ लेगा, लेकिन अच्छे से पढ़ाई करवा दो आप, अच्छे से ट्रेनिंग दिलवा दो। अगर वो एम्प्लॉयबल है तो उसकी नौकरी लग जाएगी, लेकिन अगर आपने कोई पढ़ाया लिखाया नहीं है, कोई स्किल ही नहीं दी है, तो उसको रोज़गार नौकरी नहीं मिल सकती। तो आपको ये मैं लॉजिक बता देता हूँ, बाकी ये करना तो आप बाएं हाथ का खेल है। Find the intervals in which f x equals to log one plus x minus x by one plus x is increasing और डिक्रीजिंग। अब ये इसको मैं कहूंगा ये इंपॉर्टेंट सवाल है। क्यों? क्योंकि ये CBSE 2000 में आया है और ध्यान रखिएगा कि CBSE 2000 में आने का मतलब ये है कि ये पूरी चांसेस है कि ये रिपीट हो, रिपीट होने की पूरी संभावना है। हा? तो पहले तो आपको इसका डोमेन समझना होगा। डोमेन का मतलब ये है कि क्या क्या वैल्यू आप इसमें डाल सकते हैं। अगर मैंने लॉग के अंदर वन प्लस यहाँ एक्स है, यहाँ मैं एक्स की जगह माइनस वन डाल देता हूँ तो क्या आएगा, लॉग जीरो है ना, ये लॉग जीरो आ जाएगा। अब इसको कैसे डिफाइन करोगे, यहाँ पर समस्या में फंस गया आप, तो ये माइनस वन से नीचे तो जाएगा नहीं, माइनस वन के ऊपर ही रहेगा। अब आइए इस वाले x by one plus x, one plus x कभी जीरो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये अगर जीरो होगा तो ये पूरा टर्म इनफाइनाइट हो जाएगा, जो कि हम अनडिफाइंड कभी लेते ही नहीं है। इसका मतलब वन जो डिनोमिनेटर है यानी x जो है वो इनफाइनाइट नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें वन जोड़ो या कितना भी जोड़ो आप इनफाइनाइट ही रहेगा, तो इनफाइनाइट नहीं हो सकता। इसका मतलब आप माइनस वन से लेकर इनफाइनाइट की बात कर रहे हो, आप इसके दरमियान, इसके इधर नहीं जा सकते, इसके इधर तो जाने की संभावना है ही नहीं। तो यहाँ पर इसका जो डोमेन है ये वैल्यू डालोगे तभी इसकी कोई लॉजिकल वैल्यू आएगी इसके दरमियान, अदरवाइज नहीं आएगी। तो पहली चीज तो मैं बता दूं कि ये डोमेन डोमेन बताना बहुत जरूरी है इस क्वेश्चन के। डोमेन मतलब होता है कौन सी एक्स की कौन कौन वैल्यू एक्स ले सकता है। रेंज का मतलब होता है कि एक्स वैल्यू के डालने के बाद ये पूरा फंक्शन क्या क्या वैल्यू आउटपुट कर सकता है, वो रेंज हो जाता है। तो डोमेन क्या हो गया, डोमेन एक्स का मैं बता रहा हूं आपको। तो ये माइनस वन से लेकर इनफाइनाइट है, ये क्लियर कर दिया मैंने। अब अब इसका डिफरेंशिएशन कर ले, तो एफ डैश एक्स कर देता हूं मैं इसका differentiation. Log one plus x का होता है one by one plus x, और कुछ करने की जरूरत नहीं है, माइनस ये x by one plus x है, इसको मैं यहाँ कर लेता हूँ x by one plus x. तो हम इसको क्वेश्चन रूल से कर लेते हैं। वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर है, वन प्लस एक्स लिखिए, डिफ्रेंशिएशन करिए एक्स का जो कि वन होगा। अब माइनस कर दीजिए क्योंकि वन प्लस एक्स का डिफ्रेंशिएशन अब होना है, एक्स ऐसे लिख दीजिए, वन प्लस एक्स का केवल वन ही हो, तो ऊपर क्या होगा, ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, आपका one by one plus x square आ गया, ये तो आया, तो one by one plus x square आ गया। अब बहुत अच्छा हो गया ये, क्योंकि यहाँ हमारे पास वन प्लस एक्स है ही है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सीधा आप वन प्लस एक्स स्क्वायर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपका वन प्लस एक्स, क्योंकि वन प्लस इसको एक तरीका और सॉल्व है, मैं इसको ईजी कर देता हूँ। एलसीएम एलसीएम लेना ना थोड़ा तकलीफ की बात होती है, लोगों को याद भी नहीं रहता। वन प्लस एक्स कॉमन ले लो, मैं ईजी तरीका बताता हूँ। ये वन यहाँ रहेगा रहेगा यहाँ minus one by one plus x. अब देखिए कितना आसान हो गया, एलसीएम लेने की जरूरत ही नहीं है। सीधा इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे करिए, नीचे वन प्लस एक्स लिख दीजिए। तो आप देख रहे हैं क्या आ रहा है, ऊपर एक्स आ रहा है, नीचे वन प्लस एक्स आ रहा है, नीचे वन प्लस एक्स है ही, तो आपका आ गया one by one plus x का होल। ठीक है साहब। अब इन्होंने कहा ये इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, ये आपको बताना है। देखिए पहली चीज तो ये है कि हमको अगर ये इंक्रीज हो रहा है तो हम क्या करेंगे, इस ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ये एफ डैश एक्स है, क्या ये ग्रेटर देन जीरो है। पहली चीज है one plus x square denominator, कुछ भी एक्स की वैल्यू रखो आप, डजेंट मैटर, जहां भी स्क्वायर आ गया इसका मतलब ये पॉजिटिव होगा, तो ये तो पॉजिटिव होगा, इसका मतलब एक्स ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, एक्स ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए ना। और इसका डोमेन डोमेन क्या है, मैंने आपको बताया एक्स ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, यानी मैंने आपको ये बोला कि भाई देखो माइनस वन और इनफाइनाइट के बीच में इसका डोमेन चलेगा। लेकिन यहाँ पर हमारा, हमें बता दिया गया कि भाई ये इंक्रीज और डिक्रीजिंग किस इंटरवल में हो, तो x ग्रेटर देन जीरो अगर ये है, इसका मतलब यहाँ पर ये अगर जीरो यहाँ है तो इस जगह तो जा नहीं सकते क्योंकि ग्रेटर देन जीरो है। मैंने शुरुआत में कहा माइनस वन से इन्फिनिटी के का डोमेन होना चाहिए, लेकिन इससे निकल के आया कि जीरो से ऊपर होना चाहिए, मतलब ये तो ले नहीं सकते आप, तो जीरो से ऊपर होना चाहिए। जीरो से ऊपर कहाँ तक जाओगे आप, इन्फाइनाइट तक। इसका मतलब f dash x greater than zero होगा अगर आप जीरो से लेकर इन्फाइनाइट तक। तो इसका उत्तर यही है कि अगर ये इंक्रीज हो रहा है इसका मतलब ये जीरो से इन्फाइनाइट के बीच में होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये डिक्रीज कब होगा। डिक्रीज होने के लिए एफ डैश एक्स जो है वो लेस देन जीरो होना चाहिए, यानी x by one plus x का whole square less than zero होना चाहिए। ये तो जीरो हो ही नहीं सकता, मैंने कहा आपको ये पॉजिटिव है क्योंकि स्क्वायर है। जब भी इवन पावर आती है तो उसको तो आप मतलब दिमाग में डाल लीजिए कि स्क्वायर पावर या इवन पावर हमेशा पॉजिटिव हो। ये x लेस देन जीरो होना चाहिए। X लेस देन जीरो का मतलब क्या है, अब देखिए नंबर लाइन पे आ जाइए। मैंने कहा माइनस वन और इनफाइनाइट तक ही जा सकता है, इसके इधर उधर नहीं जा सकता। ये कहते हैं कि x लेस देन जीरो है, या हम बताते हैं कि x, x, x less than zero है, ये जीरो है। लेस देन जीरो आप कहाँ तक जा पाओगे, यहीं तक, क्योंकि यहीं ये यहीं पे आपकी दीवार खड़ी हुई है, इससे इधर नहीं जा सकते, इससे इधर नहीं जा सकते। लेकिन ये पता है कि यहाँ से यहाँ तक जा सकते। तो इसका मतलब क्या हुआ कि f dash x less than zero, मतलब ये डिक्रीजिंग कब होगा, ये डिक्रीजिंग होगा आपके जो एक्स जब बिलोंग करे या एक्स किसके दरमियान हो, माइनस वन और जीरो के बीच में। यही मैंने आपको बताया। तो आपको समझ में आ गया, जीरो से लेकर इनफाइनाइट तक तो इंक्रीज होगा, माइनस वन से जीरो तक ये डिक्रीज। अब बात आती है इसको लिखेंगे कैसे, इसको आंसर कैसे लिखेंगे। उसके लिए आपके सामने ये पूरा एक्सप्लेनेशन है जो कि आप, जो मैंने आपको बताया है उसके प्रकाश में अगर आप देखें तो आपको ये बहुत क्लियर हो जाए। ध्यान रहे ये सीबीएसई का क्वेश्चन है तो आने की पूरी संभावना हो सकती है। इस क्वेश्चन को भी मैं इंपॉर्टेंट की श्रेणी में रखूंगा, उसका कारण ये है कि ये सीबीएसई में आया हुआ 2000। देखिए होता यह है कि लोग एनसीईआरटी कर लेते हैं, फिर कहते हैं यार ठीक से नहीं हुआ पेपर, आ, फिर लोग जाते हैं RD Sharma वाले या फिर आर एस अग्रवाल वाले। तो ये दोनों किताबों में क्या है, इतने सारे क्वेश्चन दिए हैं, तो जितने क्वेश्चन बन सकते हैं दुनिया में पॉसिबल है वो सब इस इनमें दिए हुए हैं। तो रादर देन एनसीईआरटी, एनसीईआरटी जरूर करिए, एनसीईआरटी पूरा करना है आप, लेकिन एडेड क्वेश्चन करने के लिए ये RD Sharma और आर एस अग्रवाल आप कर लेते हैं तो आप अपने आपको कॉन्फिडेंट मानेंगे कि हाँ अब मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कोई भी ऐसा क्वेश्चन आएगा I will be able to solve. बाकी हम, मैं तो हूँ ही, या हम जैसे थोड़े से लोग ऐसे हैं जो आपकी मदद कर सकते। तो आपको ये बताना है x plus two e raise to minus x ये इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है। तो इंक्रीज और डिक्रीज इसको कैसे बताओगे आप? तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पर एफ एक्स है, हम सीधा एफ डैश एक्स निकाल रहे हैं। एफ डैश एक्स कैसे होगा, इसका एक्स प्लस टू पहले ले लीजिए, ई रेज माइनस एक्स का ई रेज माइनस एक्स होगा, फिर माइनस एक्स का माइनस प्लस कर दीजिए, ई रेज माइनस एक्स ऐसे ही रखिए, एक्स प्लस टू का तो वन होगा, इसका मतलब आपके पास आ गया माइनस एक्स इंटू ई की raise e raise minus x minus two e raise minus x plus e raise minus x, यहाँ हो गया। अब आप देखेंगे कि इससे हम क्या सॉल्व कर सकते हैं, ई रेज माइनस एक्स और माइनस मतलब ये वन है, ये माइनस टू है, वन माइनस टू क्या होता है माइनस वन, तो minus x e raise minus x minus e raise minus x. अब इससे आप चाहें तो ई रेज माइनस एक्स बाहर ले सकते हो आप, तो माइनस एक्स माइनस वन आ जाए, है ना। अगर ये इंक्रीजिंग है तो एफ डैश एक्स क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। E to the power minus x minus x minus one ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। ऑलराइट, देखिए ई रेज में कुछ भी डालो आप, माइनस एक्स डालो प्लस एक्स डालो, डजेंट मैटर। क्यों? क्योंकि ई जो है वो एक कांस्टेंट वैल्यू है 2.17। अब 2.17 के ऊपर आप माइनस वन डाल दो तो ये one by two point one seven four हो जाएगा, प्लस वन डाल दो तो 2.174 रहेगा। प्लस माइनस दोनों डाल के दिखा दिया मैंने आपको कि ये कभी भी नेगेटिव नहीं, ये हमेशा e raise e raise minus x will always be greater than zero. ये क्लियर है? अब आइए यहाँ पे इस माइनस एक्स प्लस वन को कर देते हैं माइनस माइनस एक्स माइनस वन को माइनस एक्स प्लस वन कर देते हैं, ठीक है जी। ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। ये ग्रेटर देन जीरो का मतलब क्या है कि दोनों साइड आप जरा माइनस से मल्टीप्लाई कर दो आप, तो x plus one less than zero हो जाएगा, आपको पता है। माइनस वन से मल्टीप्लाई करते ही इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है, यानी x less than minus one हो। अब x less than minus one का क्या मतलब है? ये आपका जीरो है, माइनस वन है, लेस देन ये माइनस इन्फिनिटी है, लेस देन माइनस वन मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस माइनस वन से माइनस तो अगर x होगा आपके माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस वन तक तो आपको ये क्लियर है कि भाई ये हमेशा इंक्रीज करे। अब आते हैं हम डिक्रीजिंग पे। डिक्रीजिंग का एफ डैश एक्स जो है वो लेस देन जीरो होना चाहिए, इसका मतलब e raise minus x minus x minus one ये लेस देन जीरो होना चाहिए। अब आपको पता है ई रेज माइनस एक्स तो यार ये तो पॉजिटिव रहेगा, ये तो लेस देन जीरो हो ही नहीं सकता है ना, ये तो हमेशा पॉजिटिव है। इसका मतलब ये है कि इस इस चीज को लेस देन जीरो होना चाहिए, माइनस एक्स माइनस वन को लेस देन जीरो होना चाहिए। मेरा तरीका ये होता है माइनस एक्स प्लस वन कर दो लेस देन जीरो, दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दो माइनस वन से। माइनस वन से मल्टीप्लाई करते ही आपका क्या होगा, ये ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा, यानी x ग्रेटर देन ये वन यहाँ जाएगा तो माइनस वन। अब आइए आप, ये इनका कहना है, ये हमारा कहना है कि माइनस वन से ऊपर ये तो जीरो कुछ भी नहीं है, तो मैंने अपने आप डाला है, ये क्वेश्चन में नहीं है कहीं भी, ये केवल मैं मार्किंग कर देता हूँ, मुझे पता है आधे आधे इधर जाओ आधे उधर जाओ, बाकी मेरे पीछे आओ, तो जीरो मेरे पीछे वाला। तो अगर माइनस वन से ऊपर जाना है तो माइनस वन से लेकर इनफाइनाइट तक जाना है आपको। तो एक्स अगर माइनस वन से लेकर इनफाइनाइट तक होगा तो इसका मतलब ये हमेशा डिक्रीज करे, ठीक है साहब। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये एग्जामिनेशन में आ चुका है और पूरा आने की संभावना है। अब आपका सवाल होगा जरा इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे ये भी बता दीजिए, तो उसके लिए आगे बढ़ते हैं हम। अब इसका सोल्यूशन ध्यान से देख लीजिएगा। इंक्रीजिंग यहाँ पर होगा, ऐसे इंक्रीजिंग पे आएगा, डिक्रीजिंग यहाँ होगा, यहाँ पर डिक्रीजिंग, ऐसे करना। अगला क्वेश्चन है show that the function f given by f x equals to ten raise x is increasing for all x. अब कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है देखिए। एफ एक्स का एफ डैश एक्स करेंगे, मतलब a to the power x का क्या होता है, ए की power x log ten, base ही हो जाता है, है ना। तो अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूं ए की पावर एक्स यानी कि ten to the power x log ten, आप जानते हैं टेन के ऊपर कुछ भी रखो आप, टेन के ऊपर माइनस वन रखो, टेन के ऊपर प्लस वन रखो, ये वन बाय टेन हो जाएगा, ये टेन ही रहेगा, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी रख के देख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा। तो टेन की power x always greater than zero, log ten क्योंकि <laughs> लॉग की बात ही ये पॉजिटिव वाली होती है, तो log ten greater than zero, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो ये हमेशा ग्रेटर देन जीरो, तो इसका मतलब ये हमेशा ही इंक्रीज करे, कभी भी ये डिक्रीज करने की कोई संभावना ही नहीं। इसको सॉल्व करते समय आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। अगर आपको इसका डिफ्रेंसिएशन पता है और आपको ये पता है कौन सी चीज़ कब पॉजिटिव होती है कब नेगेटिव होती है, तो आपके लिए ये बिल्कुल बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन है ये देखने में ट्रिकी है, लेकिन ये जीरो से वन देख के इन्होंने हमारी सारी समस्या सॉल्व कर दी। क्यों? क्योंकि ये जो ऐसे ब्लॉक वाला क्वेश्चन होता है, ध्यान रखिए मॉडुलस नहीं है, तो इसमें क्या होता है, आप कोई भी वैल्यू डालिए, जैसे जीरो से वन के बीच में डालिए, वन से जस्ट पहले तक, मतलब जीरो पॉइंट नाइन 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 भी डाल लो आप, तो जैसे ही आप इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन करेंगे तो क्या आएगा, ये हमेशा जीरो ही आएगा, ये भी जीरो देगा, ये भी जीरो। यानी नंबर लाइन में अगर मैं दिखाऊं तो जीरो से लेकर वन, वन से लेकर टू, यहाँ तक कोई भी वैल्यू दे दो दे दो आप वन के पहले, ये हमेशा जीरो ही जीरो ही आएगा इसका उत्तर। कोई भी वैल्यू आप इसके अंदर दे दो आप वन से टू के बीच में, लेकिन टू नहीं होना चाहिए, टू से जस्ट कम हो, जैसे one point nine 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 भी हो सकता, तो वो वैल्यू आप डालोगे एक्स की तो भी हमेशा वन आएगा। मतलब जो लोअर आपका इंटीजर है वही ये वैल्यू देगा। ये क्लियर हो गया। तो अगर हम कहें कि भाई हम x1 और x2 दो वैल्यू ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ वैल्यू से ही कर, करवा पाएंगे, डिफ्रेंसिएशन आप में आप क्या करोगे, इसका मॉड x का क्या डिफ्रेंसिएशन कर, ये तो बड़ा मुश्किल हो जाए। तो इसको हम जो पहले हम करते चले आ रहे थे उसी से हम सॉल्व करें। x1 x2 जो है वो जीरो से वन के बीच में है, हमने ये कहा कि इसके बीच में लाएगा, और हमने ये भी बता दिया कि x1 less than x2 है, यानी अगर x1 zero है तो x2 आपका वन है, लेकिन ये जीरो और वन एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। तो आप अगर आप greatest integer function x1 का निकालोगे तो क्या आएगा, अच्छा ये वन नहीं हो सकता, ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं जो x0, x1 और x, x1 और x2 ले रहा हूँ, x1 मैं ले रहा हूँ मान लीजिए 0.5 और x2 ले रहा हूँ मैं 0.9, तो इन दोनों का अगर मैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकालूं तो ये जीरो आएगा, जैसे मैंने अभी आपको समझाया, ये भी जीरो आएगा। तो x1 का अगर मैं लेता हूं या फिर x2 का लेता हूं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, दोनों का ही जीरो आएगा, जो मैंने आपको समझाया। कोई भी वैल्यू ले लो यहां से यहां तक, वो हमेशा जीरो ही पे चला जाए, तो जीरो है हमारे पास है ही रेंज जीरो से वन तक। अब आइए आप इस छोटे वाले पे, x1 less than x2 है। अब क्योंकि ये जो वैल्यू है ये हमेशा इंटीजर होगी, जीरो और वन के बीच में या तो जीरो आएगा या वन आएगा, तो दोनों साइड में सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ x1 से। अगर मैं इसको x, x, x1 minus x1 कर दूं और यहाँ पर x2 minus x2 कर दूं, इससे मैंने क्या किया, यहाँ पर x1 मैंने हटाया, यहाँ पर x2 हटाया। उसका मतलब क्या है कि अगर x1 less than x2 है, ये तो प्रॉपर वैल्यू है पॉइंट फाइव और पॉइंट नाइन, और जब मैं इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकाल रहा हूँ तो जीरो ही आ रहा है। तो अगर मैं माइनस जीरो कर दूं, यहाँ पर माइनस जीरो कर दूं, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, और माइनस वन भी कर दूं, माइनस वन भी कर दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मॉड ये जो greatest integer function x1 का और x2 का सेम ही रहेगा अगर ये जीरो से वन के बीच में। अगर आप जैसे नाइन से टेन के बीच में लेते तो मैं इसका भी कहता, अगर आप निकालते जैसे मैं नाइन पॉइंट टू ले लेता और नाइन पॉइंट नाइन ले लेता तब भी ये नाइन ही आता। तो आप ये कहेंगे ना इक्वल नंबर माइनस करना था ना यार, ये क्यों अलग अलग क्यों माइनस कर दिया, ये भी सवाल दिमाग में उठना चाहिए, क्योंकि हमेशा हम इनइक्वालिटी या इक्वालिटी में वो वो चीज़ यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करते हैं जो एक जैसे जैसे x है x1 है x2 है तो यहाँ माइनस वन कर दिया, यहाँ माइनस वन कर दिया, फिर लेस देन या ग्रेटर देन दिखा दिया, इक्वल टू दिखा दिया। आपका सवाल उठेगा कि भाई एक्स वन एक्स टू क्यों डाला? मैं इसलिए डाल डाल पा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि ये हमेशा एक ही वैल्यू देगा, मतलब दोनों सेम वैल्यू देगा, इसलिए माइनस कर दिया। लेकिन इत्तेफाक से ये क्या चीज़ है, देखिए ये एफ एक्स वन है और ये एफ एक्स टू है। तो अगर x one less than x two हो और उसके बाद आपको ये भी पता चल रहा है कि एफ एक्स वन भी less than f x two हो, इसका मतलब ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, किसमें, जीरो और वन के। लॉजिक समझ में आया? ऐसे ही होगा ये, और कोई डिफ्रेंसिएशन इसका क्या करो, इसका डिफ्रेंसिएशन पता ही नहीं है कैसे होगा। तो साहब इस तरीके से ये किया जाएगा। इसको ज़रूर आप अपने दिमाग में बिल्कुल फीड कर लें, भर लें, क्योंकि ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट सवाल है। क्योंकि यहाँ पर आप एफ डैश एक्स करने चले तो आप बोलेंगे इसको कैसे करेंगे, क्योंकि इसका डिफ्रेंसिएशन करने के लिए अलग से लॉजिक लगाने पड़ेंगे, जो कि अभी हम उस चैप्टर में नहीं है जहाँ पर हम इसको उस तरीके से सॉल्व। अब चंद सवाल और रह गए हैं जिसमें आगे के जो सवाल हैं वो चार N C N C E R T के सवाल हैं, यानी आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। अगली बार आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल।